अहिल्या, द्रोपदी, तारा, कुंती, मंदोधरी तथा, पंचकन्या, अस्मरे, नित्यम, महापातक नाशनम अहिल्या, द्रोपदी, तारा, कुंती, और मंदोधरी इन पाच कन्याओं का नाम अश्कर अस्मरण करने मात्रशे आपके समस्त पात तक समस्त पाप नश्ठ हो जाते हैं राधे राधे दोस्तों जैस्री कृष्णा स्वागत है आपका हमारे चैनल पर तो आज इसनी पंच कन्याओं मेंसे एक जो मंदोदरी हैं उनके बारे में जानने का प्रयास करेंगे रामायड में भगवान स्री राम, माता सीता, हर्मान जी, बिभीशन, लक्षमड जी इन सब पात्रों को बहुत बिश्तरित रुप से बताया गया है चुकि रामायड इनी के इर्दगिर्द घोंता है लेकिन उनमें से एक पात्र थी मंदोदरी जिनके बारे में बहुत संच्छेप से बताया गया है बहुत छोटा बताया गया है तो आज उसी की बिशे में जानने का प्रयास करेंगे कि जब रामण की मृत्य हो जाती है तब मंदोदरी का क्या होता है क्या वह अभी मर जाती है या फिर वह कहीं चली जाती है इसी भी से कहानी लेकर आए हैं तो यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए तो मंदोदरी के रावण के मृत्यु के बाद मंदोदरी क्या हुआ यह जानने से पहले सबसे पहले हम यह जानते हैं कि मंदोदरी कौन थी और रावण से विवाह के पहले वो क्या थी रामण से बिवाह के पूर्व मंदोदरी एक मेंडिकी थी जो कि माता पार्वदी के स्राप के फलस्वरूप हो गई थी कहा जाता है कि एक पौराणी कथा के अनुशार एक बार भगवान सीव तपरश्या कर रहे थे उसी समय एक मधूरा नाम की अपसरा जो कि घूमते घूमते उस कैलास परबत पर पहुझी और भगवान सीव को देखकर मंत्र मुख्ध हो गई भगवान सीव की तरफ आकरशित हो गई जब कुछ समय के बाद जब माता पार्वदी वहां पर आती है और उसको देखती है तब उन्हें क्रोध आता है और उसे स्राब दे देती है कि जाओ तुम 12 वर्ष के लिए मेंडिकी हो जाओ फिर वहां रोने लगती है गिरगिराने लगती है कुछ समय के बाद जब भगवान संकर की योग नीद्रा तूटती है और तपस्या से बाहर आते हैं तब हो माता करती कहती है कि महादेव मेरा स्राब भीफल तो नहीं जाएगा लेकिन हाँ मैं तुम्हें एक उपाय बता सकती हूं जहां तुम 12 वर्ष तक कठोड तपस्या करोगी उसके बाद तुम्हारा अफसरा वाला रूप पुनर प्राप्त हो जाएगा यह सुनकर मेडिकी वहां से चली जाती है वह एक जगा पर जाके तपस्या करना प्रारम गड़ देती है उसके तपस्या के पूड होने का समय आने ही वाला रहता है कि उसी समय माया सूर जो की असूरों का राजा रहता है वहीं पर पुत्र प्राप्ति की लालसा से तपस्या करने आता है उसकी तपस्या अभी पूर्ण होने ही वाली रहती है कि उस समय मेंड़िगी की तपश्या पूर्ण हो जाती है और वह अपने अपसरा वारे लूप में पुनर आ जाती है और वह एक कुवे में पड़ी रहती है तो उस कुवे में से फिर चिलाने की आवाज आती है कि बचाओ बचाओ माया को उस कुए से बाहर निकालता है और उसे अपनी पुत्री के रूप में गोद ले लेता है इसके पश्याद एक समय जब रामड माया सुर से मिलने जाता है तो वह मंदोदरी रखता है तो मंदोदरी चुकि पहले अफसरा थी तो इतनी सुन्दर हती है कि रामड उनको देखकर आकरसित हो जाता है और उनसे बिवा का प्रस्ताव रखता है लेकिन माया सुर को यह प्रस्ताव मंजूर नहीं रहता है और वह मना कर देते हैं कि नहीं मैं अपनी पुत्री का बिवा तुम से नहीं करूँगे लेकिन रामड को यह बात बरदास नहीं होती है और वहां जब मंदोदरी रामड को अपने पती के रूप में स्विकार कर लेती हैं अब जानते हैं कि जब रामायड का युद्ध हुआ तो रामायड में जितना भी मंदोदरी को दिखाया गया है वह एक बहुत नेतिकता वाले इस्त्री थी जो सुरू से ही अपने पती को यह समझाती है कि भगवान स्री राम से बैर लेना उचित नहीं है, किसी भी फराय इस्तरी को उसकी अनुमति की बिना उसको छूना या उसको हरण कर लाना यह महापाप है, जितना भी मंदोदरी को दिखाया गया है, उनको यही दिखाया गया है, कि बहुत धार्मिक प्रविटिकी और बहुत स उसका युद होता है, और युद में मारा जाता है, जब रावण की मृत्य हो जाती है, उस समय लंका में बिरोधाभा सुरू हो जाता है, लंका में बिद्रोध सुरू हो जाता है, क्योंकि लंका दो धड़ों में बटने लगती है, कुछ लोग जो धार्मिक प्रविटिकी थोड़े वह उत्राते हैं वह विभीशड का साथ देने लगते हैं और कुछ लोग जो राक्षा सिवर्वृत के हैं वह कहते हैं कि नई विभीशड ने अपने भाई के साथ धोखा किया यह हमारा राजा नहीं हो सकता और जब रावण की चिता जलाई जाती है तो कहते हैं कि म मंदोदरी भगवान स्री राम की बात मान जाती है योगि इतना सब कुछ हुआ था या रावण मारा गया था उसके सभी पुत्र मारे गये थे उसके पश्चाद भी मंदोदरी कभी इन सब चीजों के लिए भगवान स्री राम को जिमेदार नहीं मानती है वह जानती है कि ज जगह जो और भी बाद में अधूत्रा माय दिखा गया है एक आज जगह कहानियों में इस चीज का विस्तार से विवरण किया गया है कि मंदोदरी को भगवान स्री राम ने कहा कि आप विवेशन से विवाह कर लीजिए मंदोदरी प्रस्ताव को नहीं मानती है भगवान स्री विवेशन को समझाते हैं कि आप मंदोदरी से विवाह कर लीजिए क्योंकि उस समय इस बात का प्रचलन था कि अपने देवर से विवाह कर सकते थे विवेशन भी नहीं मानते हैं लेकिन जब लंका में विद्रोह उत्पन होने लगता है तो राजकाज इस्थिर्ता से चले और लंका बढ़ियां से सुचारू रूप से चल पाए इसके कारण मंदोदरी और विवेशन का विवाह होता है चुकि विवेशन की और कई पत्नियां थी तो उन्हें पुत्र प्राप्ति की लालसा या और किसी भी चीज की वज़े से मंदोदरी से विवाह तो करना नहीं सिर्फ यह था कि लंका में प्रजा में बिद्रो होना उत्पन हो और लंका दो भागू में विवाजित नहों सब शगर सांती अस्थापित हो सके इसी कारण बस मंदोदरी और विवेशन का विवाह होता है तो यह थी मंदोदरी की कथा कि रावण के मरने के बाद उनका क्या हुआ तो दोस्तों अगर आपको यह कथा कहीं भी अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए पेल आइकन प्रेस कर दीजिए और हमसे जुड़ जाईए मिलते हैं किसी और कथा के साथ आज के लिए बस इतना ही राधे राधे जैसिर कृष्णा आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद यहां तक बने रहने के लिए थैंक यू